नमस्कार, VKB news की इस खास पेशकश में मैं ऐश्वर्या शिंदे आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। शिवाजी पार्क मैदान में दशहरा सभा के आयोजन की अनुमति के लिए शिवसेना ने मुंबई नगर निगम को अर्जी दी है। अब खबर आ रही है कि फिलहाल नगर निगम ने इजाजत देने से मुंह मोड़ लिया है। तो पालघर जिले के वसई में सोलह वर्षीय एक किशोरी का शव मिला है। ये dead body Naigaon railway station के पास एक बोरी से बरामद हुई। वहीं सी एम एकनाथ शिंदे का काफिला ट्रैफिक जाम में फंसने की खबर सामने आई है। इस मामले में दोषी पुलिस अधिकारी से सौ रुपए जुर्माना वसूला गया है। तो उधर बी एम सी ने पार्किंग की समस्या से छुटकारा दिलाने के लिए चार वार्डों Grant Road, Worli, Andheri West और भांडुप में कुल एक सौ चौवन सड़कों को चुना है। इसी बीच एन सी पी नेता व विधानसभा में विपक्ष के नेता अजित पवार ने कहा है कि शिवसेना, कांग्रेस और एन सी पी मिलकर चुनाव लड़ना चाहते हैं। प्रदेश के इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
शिवसेना और दशहरा मेले का अटूट संबंध रहा है। इस अवसर पर दादर के शिवाजी पार्क मैदान में आयोजित होने वाली शिवसेना की रैली में राज्य के कोने कोने से शिवसैनिक शामिल होते हैं। इस साल पाँच अक्टूबर को आने वाले दशहरा के दिन उद्धव ठाकरे और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे गुट के बीच जारी लड़ाई के बीच यह रैली होगी। उससे पहले यह रस्साकशी शुरू हो गई है कि वास्तव में शिवाजी पार्क मैदान में दशहरा सभा किसे आयोजित करनी चाहिए। शिवसेना ने मुंबई नगर निगम से सभा की अनुमति लेने के लिए अर्जी दी है। खबर आ रही है कि फिलहाल नगर निगम ने इजाजत देने से मुंह मोड़ लिया है। इसके साथ ही इस बात की संभावना प्रबल हो गई है कि एकनाथ शिंदे का गुट भी इसमें दिलचस्पी ले रहा है। इसलिए अब एकनाथ शिंदे की नजर शिवसेना के अक्टूबर में होने वाली दशहरा रैली पर टिकी जा रही है। शिवाजी पार्क मैदान में कई सालों से शिवसेना की दशहरा सभा बिना किसी असफलता के आयोजित की जाती रही है। बारिश के कारण दो तीन बार बैठक जरूर रद्द करनी पड़ी है। खबर है कि इस बारे में उद्धव ठाकरे ने नगर आयुक्त इकबाल सिंह चहल से भी बात की थी। हालांकि सूत्रों से पता चला है कि उन्हें अभी तक अनुमति नहीं मिली है। गौरतलब है कि महाराष्ट्र शिवसेना में बगावत के बाद उद्धव ठाकरे का गुट और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का गुट असली शिवसेना को लेकर लड़ रहा है। पालघर जिले के वसई में सोलह वर्षीय एक किशोरी का शव मिला है। यह dead body Naigaon railway station के पास एक बोरी से बरामद हुई। वसई विरार पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि शव शुक्रवार दोपहर करीब दो बजे झाड़ियों में मिला। एक राहगीर ने बोरी को देखा और पुलिस को इसकी सूचना दी, जिसके बाद एक टीम मौके पर पहुंची। पुलिस अधिकारी ने कहा कि शव पर चाकू के हमले के कई निशान थे। डेड बॉडी को वसई के एक सरकारी अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। रिपोर्ट आने के पहले तरह तरह की आकांक्षाएं चर्चा में है। इसे प्रेम प्रकरण और रेप से भी जोड़कर देखा जा रहा है। बताया जा रहा है कि प्रशासन के आला अधिकारी इस प्रकरण को लेकर गंभीर है और तफ्तीश में किसी तरह की कोताही नहीं बरतने के लिए आदेश दिए हैं। फिलहाल एक अधिकारी ने बताया कि भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ दो के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। पुलिस को आशंका है कि किशोरी मुंबई की रहने वाली थी और उसकी हत्या कर शव को राजमार्ग पर फेंक दिया गया।
अधिकारी ने कहा कि लड़की के घर वालों ने उसके लापता होने की शिकायत दर्ज कराई। इसमें बताया गया था कि लड़की घर से स्कूल के लिए निकली थी और वापस नहीं आई। इसे लेकर परिवार के लोग बहुत परेशान थे। उन्होंने बताया कि इस मामले में धारा तीन सौ दो के तहत मामला दर्ज किया गया है और आगे की जांच जारी है। मुंबई में जाम की शिकायतें आम रही है। यातायात कर्मियों को ड्यूटी के दौरान भारी मशक्कत के दौर से गुजरना पड़ता है। तमाम आधुनिक यंत्रणा कई बार फेल होती नजर आ रही है। बावजूद इसके मुस्तैदी में कोई कसर नहीं छोड़ी जाती है। इस बीच सी एम एकनाथ शिंदे का काफिला ट्रैफिक जाम में फंसने की खबर सामने आई है। इस मामले में दोषी पुलिस अधिकारी से सौ रुपये का जुर्माना वसूला गया है। यह पूरी घटना बाईस अगस्त को हुई है। मुंबई में ट्रैफिक जाम होना और उसमें फंसना कोई नई बात नहीं है, लेकिन सी एम का काफिला जा रहे हो तो पहले से ही इंतजाम किए जाते हैं। सी एम के काफिले को पहले जाने की इजाज़त दी जाती है। मुख्यमंत्री शिंदे के वाहनों का काफिला सुबह वर्षा से आवास से विधान भवन की ओर रवाना हुआ था, लेकिन एयर इंडिया से साखर भवन तक जाम की स्थिति बन गई, जिससे मुख्यमंत्री की गाड़ी फंस गई। पुलिस उपायुक्त प्रज्ञा जेडी को यहां यातायात व्यवस्था की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। इस मामले में एक सहायक पुलिस कांस्टेबल को जिम्मेदार ठहराया गया, जिसके बाद सौ रुपये का जुर्माना लगाया गया। जुर्माने की रकम भले ही कम है, लेकिन उद्देश्य यही है कि ट्रैफिक जाम को रोका जा सके। घटना बाईस अगस्त को विधानसभा सत्र के दौरान हुई थी, इसलिए पूरा अमला परेशान था। हालांकि खुद सी एम ने इस पर कोई कड़ा आदेश नहीं दिया है। बी एम सी ने पार्किंग की समस्या से छुटकारा दिलाने के लिए चार वार्डों Grant Road, Worli, Andheri West और भांडुप के कुल एक सौ चौवन सड़कों को चुना है। यहाँ सोसाइटियों में गाड़ी की पार्किंग समस्या दूर करने के लिए बी एम सी पे करके रोड पर पार्किंग की व्यवस्था उपलब्ध कराएगी। यह पार्किंग सोसाइटी के नज़दीक की सड़क पर होगी, जो सी सी टी वी की निगरानी में रहेगी। इन वार्डों में यह पायलट प्रोजेक्ट के तहत शुरू किया जाएगा। हालांकि पार्किंग के प्रबंधक में जिम्मेदारियां सोसाइटियों की होगी। यह पार्किंग सुविधा बिल्डिंग में एक रूम एक गाड़ी की होगी। बी एम सी अधिकारी ने बताया कि सोसाइटियों में पार्किंग की जगह कम होने की वजह से लोग अपनी गाड़ी नज़दीक की सड़क पर पार्क कर देते हैं, जो नियम के खिलाफ है। उन पर ट्रैफिक पुलिस फाइन लगाती है। अब बी एम सी ऐसी सोसाइटियों के नज़दीक कम आवाजाही वाली सड़क पर पे एंड पार्क के तहत ऐसी गाड़ियों को वहां पार्क करने की सुविधा उपलब्ध कराएगी। बी एम सी डी ward में पे एंड पार्क योजना नेपियन सी रोड पर मॉडल रोड के तहत शुरू करेगी। इस वार्ड में पैंतीस रोड पर सोसाइटियों के पास यह सुविधा उपलब्ध होगी। इनमें अगस्त क्रांति मार्ग, एल डी रूपारेल मार्ग, रीज रोड शामिल है। इस वार्ड में पवई भांडुप एरिया में चौंतीस रोड पर पार्किंग की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। अंधेरी वेस्ट में पचास से अधिक सड़कों को पार्किंग के लिए चुना गया है। इनमें second cross lane, Millat Nagar, Lokhandwala complex और ओशीवारा पार्क रोड शामिल है। वर्ली में पैंतीस सड़कें पे एंड पार्क होगी। इनमें से एस एस अमृतवर मार्ग, तुलसी पाइप रोड और गणपतराव कदम मार्ग शामिल है।
एन सी पी नेता व विधानसभा में विपक्ष के नेता अजित पवार ने कहा है कि शिवसेना, कांग्रेस और एन सी पी मिलकर चुनाव लड़ना चाहते हैं। पिछले दिनों विधान भवन में हुई महाविकास आघाड़ी के शीर्ष नेताओं की बैठक में इस पर चर्चा हुई। पवार ने कहा कि जहां बी जे पी की ताकत अधिक है वहां मिलकर चुनाव लड़ा जा सकता है। साथ ही जहां बी जे पी कमजोर है वहां कांग्रेस, एन सी पी और शिवसेना के बीच मुकाबला हो सकता है। कांग्रेस एन सी पी की सरकार के वक्त भी हमने एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ा था। पवार ने कहा कि पचास खोखे एकदम ओके गांव-गांव तक पहुंचा है और इसकी वेदना शिंदे गुट को हुई है। शिंदे गुट के विधायकों को इससे खासा दर्द हो रहा है, इसलिए उनके लोग यानी सत्ताधारी दल के विधायक भी विधान भवन की सीढ़ियों पर नाराजगी किए हैं। आमतौर पर सत्ताधारी दल के लोग सीढ़ियों पर बैठकर नारेबाजी नहीं करते हैं, पर इस बार ऐसा हुआ है। उद्धव ठाकरे के सत्र में शामिल नहीं होने पर पवार ने कहा कि विधान परिषद में काम करने की अपेक्षा वे अपनी पार्टी पर अधिक ध्यान दे रहे हैं। उनकी पार्टी पर जो संकट आया है वे उससे निपटने की कोशिश कर रहे हैं। गणेश उत्सव के बाद वे महाराष्ट्र के दौरे पर जाने वाले हैं। पवार ने दावा किया कि शिंदे सरकार के गठन के बाद रोजाना तीन किसान खुदकुशी कर रहे हैं। एक किसान ने मुंह में बिजली का करंट लगाकर खुदकुशी की, ऐसा महाराष्ट्र में कभी नहीं हुआ है। हालांकि यह केवल पचास दिन में नहीं हुआ। हम सरकार में थे तो इसमें हमारा भी दोष है।
रूस यूक्रेन युद्ध के बाद से अमेरिका और अन्य यूरोपीय देश भारत को मॉस्को के साथ कोई भी व्यापारिक संबंध नहीं रखने की बात करते रहे हैं, लेकिन भारत तटस्थ बना हुआ है। तो इस्लामिक स्टेट और अलकायदा जैसे पैन इस्लामिक आतंकवादी संगठन ईशनिंदा के नाम पर मुसलमानों को कट्टरपंथी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं अमेरिका के विवादित पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर अपने राष्ट्रपति कार्यकाल खत्म होने के बाद व्हाइट हाउस से गोपनीय दस्तावेजों के पंद्रह बक्से लेकर भागने का आरोप लगा है। तो उधर अफगानिस्तान में महिलाओं की हालत बेहद खराब है। ताजा फैसले में तालिबान ने लड़कियों को पढ़ाई करने के लिए विदेश जाने की अनुमति देने से इनकार कर दिया। इस बीच ब्रिटेन में पी एम पद के लिए उम्मीदवारों की रेस अपने अंतिम पड़ाव की ओर है। दो सप्ताह से भी कम वक्त में ये तय हो जाएगा कि बोरिस जॉनसन की जगह कौन ले रहा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। कांग्रेस के कद्दावर नेता गुलाम नबी आजाद ने पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। अपने इस्तीफे में उन्होंने पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर हमला भी किया, जिसके बाद पार्टी के अन्य बड़े नेताओं के निशाने पर गुलाम नबी आजाद आ चुके हैं। इसी के बाद अब मनीष तिवारी ने भी पार्टी को अपने तेवर दिखाए हैं। उन्होंने कहा कि मैं इस पार्टी का किराएदार नहीं बल्कि एक सदस्य हूं। साथ ही गुलाम की आलोचना करने वाले नेताओं को भी करार जवाब दिया है। मनीष तिवारी ने कहा कि उत्तर भारत के लोग जो हिमालय की चोटी की ओर रहते हैं, ये जज्बाती खुददार लोग होते हैं। पिछले हजार साल से इनकी तासीर आक्रमणकारियों के खिलाफ लड़ने की रही है। किसी को इन लोगों के धैर्य की परीक्षा नहीं लेनी चाहिए। दो साल पहले हम तेईस लोगों ने कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी को पत्र लिखकर बताया था कि कांग्रेस की परिस्थिति चिंताजनक है, जिस पर विचार करने की जरूरत है। कांग्रेस के भाग्य को बहुत लोगों, परिवारों ने अपने खून से संजोया है। अगर किसी को कुछ मिला तो वो खैरात में नहीं मिला। उन्होंने आगे कहा कि गुलाम नबी आजाद के पत्र के गुण दोष में मैं नहीं जाना चाहता। वो इसके बारे में समझाने की सबसे अच्छी स्थिति में होंगे।
मनीष तिवारी ने कहा कि जिस व्यक्ति की हैसियत एक वार्ड चुनाव लड़ने की भी नहीं है, जो व्यक्ति कभी कांग्रेस नेताओं का चपरासी हुआ करता था, वो जब पार्टी के बारे में ज्ञान देते हैं तो वो हंसी का पात्र होता है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मोदी सरकार पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार गैर बीजेपी राज्यों में सरकार गिराने के लिए महंगाई बढ़ा रही है। केंद्र सरकार ने सरकार गिराने पर अब तक छह हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए खर्च कर दिया है। दही, छाछ, शहद, गेहूं, चावल आदि पर अभी जो जी एस टी लगाया गया है उससे केंद्र सरकार को सात हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए सालाना आएगा। अगर ये सरकारें न गिराते तो गेहूं, चावल, छाछ आदि पर जी एस टी न लगाना पड़ता, लोगों को महंगाई का सामना ना करना पड़ता। उन्होंने दावा किया कि भाजपा दिल्ली सरकार को गिराने की कोशिश कर रही है। पार्टी के विधायकों को भाजपा से बीस बीस करोड़ रुपए की पेशकश मिली। देश में अब तक कई सरकारों को गिरा दिया गया है। गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, असम, मध्य प्रदेश, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और मेघालय। एक सीरियल किलर है। शहर में जो एक के बाद एक हत्याएं कर रहे हैं, लोग एक सरकार चुनते हैं, वो उसे गिरा देते हैं। केजरीवाल ने कहा कि मैं लोगों को ये दिखाने के लिए सदन में एक विश्वास प्रस्ताव लाना चाहता हूँ कि सारे विधायक मेरे साथ हैं, एक भी कहीं नहीं गया। भाजपा का ऑपरेशन लोटस यहाँ ऑपरेशन कीचड़ बन गया। बता दें कि दिल्ली विधानसभा के विशेष सत्र को एक दिन के लिए बढ़ा दिया गया है ताकि ये साबित हो सके कि पार्टी का कोई विधायक दल बदल नहीं हुआ है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित को भारत के मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ दिलाई है। भारत के उनपचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में उदय उमेश ललित ने शपथ ली है। जस्टिस उदय उमेश ललित के सी जे आई के रूप में शपथ लेते वक्त उनके परिवार की तीन पीढ़ियां राष्ट्रपति भवन मौजूद थी। हालांकि उनका कार्यकाल केवल चौहत्तर दिनों का होगा। पीठ के मामलों के अलावा उदय उमेश ललित देश भर में न्यायाधीशों की नियुक्ति करने वाले कॉलेजियम का भी नेतृत्व निभाएंगे। उदय उमेश ललित को अगस्त दो हज़ार चौदह में उन्हें एक वकील से सीधे सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया गया था। वो सी जे आई बनने वाले ऐसे दूसरे जज हैं। यूयू ललित पहली बार उन्नीस सौ अस्सी के दशक में दिल्ली आए थे। बॉम्बे हाईकोर्ट से अपनी प्रैक्टिस को स्थानांतरित करने के बाद यूयू ललित दिल्ली आए। यहाँ वो मयूर विहार में दो कमरों के फ्लैट में रहते थे। देखते ही देखते वो दिल्ली में आपराधिक केसों में एक्सपर्ट बन गए। वो सुप्रीम कोर्ट में एक नामित वरिष्ठ अधिवक्ता के रूप में उभरे। यूयू ललित जिन हाई प्रोफाइल मामलों में पेश हुए हैं उसमें से एक टू जी स्पेक्ट्रम आवंटन मामला था, जिसमें अदालत ने उन्हें विशेष लोक अभियोजक नियुक्त किया था। महाराष्ट्र के रहने वाले जस्टिस उदय उमेश ललित के दादा रंगनाथ ललित भारत की आज़ादी से बहुत पहले सोलापुर में एक वकील थे। सी जे आई उदय उमेश ललित के नब्बे वर्षीय पिता उमेश रंगनाथ ललित भी हाईकोर्ट में वकील थे। पत्नी अमिता ललित नोएडा में एक स्कूल चलाती है। उनके दो बेटे हर्ष और श्रेयस है।
सरकार ने बैंक में अनुकंपा के आधार पर मिलने वाली नौकरी से जुड़े नियम में एक महत्वपूर्ण बदलाव किया है। अब यदि किसी बैंक कर्मी का निधन होता है तो उनके शादीशुदा बेटे को भी अनुकंपा के आधार पर नौकरी मिल सकेगी। इसके लिए केंद्रीय वित्त मंत्रालय से आदेश जारी हो गया है। यह आदेश सभी पब्लिक सेक्टर बैंक या सरकारी बैंकों में लागू होगा। बैंक की यूनियन इस बात का काफी पहले से मांग कर रहे थे कि किसी स्टाफ के निधन होने पर जो अनुकंपा के आधार पर नौकरी मिलती है उसमें परिवर्तन हो। बैंक स्टाफ का निधन होने पर अभी तक सिर्फ अविवाहित बेटे को ही नौकरी मिलती थी। यदि किसी कर्मचारी के बेटे की शादी हो गई हो तो वो अनुकंपा के आधार पर नौकरी के लिए अयोग्य माने जाते थे। यूनियन ने इस नियम को बदलने की मांग इंडियन बैंक एसोसिएशन के पास की थी। एसोसिएशन के प्रस्ताव पर केंद्रीय वित्त मंत्रालय में डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस ने हरी झंडी दिखा दी। पिछले दिनों इस बारे में एक पत्र जारी कर इस बारे में सभी बैंकों को निर्देश भी दे दिया गया। सरकारी सेवकों से जुड़े नियमों में अनुकंपा के आधार पर नौकरी का प्रावधान है। इन नियमों के मुताबिक यदि किसी सरकारी कर्मचारी का निधन सेवा के दौरान ही हो जाता है तो उन पर आश्रित किसी एक व्यक्ति को नौकरी देने का प्रावधान है। सोनाली फोगाट मौत मामले में गोवा पुलिस ने कर्लीज रेस्तरां के मालिक को गिरफ्तार कर लिया है। ये वही रेस्तरां है जहां सोनाली को जबरन ड्रग्स दिया जाता था। इसके अलावा पुलिस ने गोवा के उस ड्रग पेडलर को भी गिरफ्तार कर लिया है जिसने सोनाली के पीए को ड्रग सप्लाई किया था। बताया जा रहा है कि रेस्तरां में छापेमारी के बाद यहां के टॉयलेट से ड्रग भी बरामद किया गया है। सोनाली फोगाट मामले में उनके पीए सुधीर सांगवान और साथी को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। अब रेस्तरां के मालिक और ड्रग पेडलर की गिरफ्तारी के बाद अब तक शिकंजे में आए लोगों की संख्या चार हो गई है। पुलिस ने बताया कि जिस वॉशरूम में ड्रग मिला है वो वही वॉशरूम है जहां सोनाली फोगाट गई थी। पूछताछ में ड्रग पेडलर से सामने आया है कि वो पहले से ही सुधीर सांगवान को जानता था। उसने सुधीर को ही ड्रग सप्लाई की थी। पुलिस ने दावा किया है कि कर्लीज से बरामद ड्रग सिंथेटिक है। इसी के चलते कर्लीज के मालिक को गिरफ्तार किया गया है। अब पुलिस पूछताछ के बाद आगे की कड़ियां जोड़ेगी। सोनाली फोगाट की मौत के बाद गोवा का रेस्तरां कर्लीज चर्चा में है। प्रसिद्ध अंजुना समुद्र तट पर स्थित ये रेस्तरां चौदह साल पहले उस समय सुर्खियों में रहा था जब एक ब्रिटिश किशोरी की मौत हो गई थी। कर्लीज के मालिक एडविन नून्स एडविन ने कहा कि हमारे स्टाफ में से कोई भी सोनाली को नहीं जानता था, वो हमारे लिए सामान्य ग्राहकों की तरह ही थी।
गुलाम नबी आजाद मामले में कांग्रेस नेता मनीष तिवारी ने कहा कि जिस व्यक्ति की हैसियत एक वार्ड चुनाव लड़ने की भी नहीं है और जो व्यक्ति कभी कांग्रेस नेताओं का चपरासी हुआ करता था, वो जब पार्टी के बारे में ज्ञान देते हैं तो ये हंसी का पात्र हो जाता है। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि मोदी सरकार गैर बीजेपी राज्यों से सरकार गिराने के लिए महंगाई बढ़ा रही है। वहीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित को भारत के मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ दिलाई।
इस बीच सरकार ने फैसला किया है कि अब यदि किसी बैंक कर्मी का निधन होता है तो उनके शादीशुदा बेटे को भी अनुकंपा के आधार पर नौकरी मिल सकेगी। तो उधर सोनाली फोगाट मौत मामले में गोवा पुलिस ने कर्लीज रेस्तरां के मालिक को गिरफ्तार कर लिया है। देश भर की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
रूस यूक्रेन के युद्ध के बाद से अमेरिका और अन्य यूरोपीय देश भारत को मॉस्को के साथ कोई भी व्यापारिक संबंध नहीं रखने की बात करते रहते हैं। अब खबर है कि अमेरिका रूस और भारत के संबंधों को कमजोर करने की फिराक में लगा हुआ है। बता दें कि यूक्रेन के साथ युद्ध के बाद रूस के कई बड़े देशों के साथ संबंध खराब हो गए। हालांकि भारत अपने सबसे पुराने जिगरी दोस्त रूस के साथ लगातार खड़ा रहा है। हालांकि भारत ने कभी भी यूक्रेन पर रूसी आक्रमण को जायज भी नहीं ठहराया है। अमेरिका ने भारत पर इस बात को लेकर कई बार दबाव डाला कि वो रूस का साथ छोड़कर उसके खिलाफ खड़ा होकर यूक्रेन के लिए यूरोप और अमेरिका का साथ दे, लेकिन भारत रूस के साथ किए गई दोस्ती के वादे से पीछे नहीं हटा और वो आज भी दोस्ती निभाने से पीछे नहीं हट रहा है। एक सच ये भी है कि यूक्रेन युद्ध के दौरान भारत और अमेरिका के बीच कई मसलों पर एक साथ चलने को लेकर आपसी सहमति बनी है। इससे इक्कीसवीं सदी में वैश्विक सत्ता की राजनीति में उल्लेखनीय बदलाव लाने की उम्मीद जताई जा रही है। खबर के मुताबिक अमेरिकी कांग्रेस में इस बात पर चर्चा जोरों पर है कि क्या भारत और रूस के बीच की दोस्ती को कम किया जाए या समाप्त किया जाए। कांग्रेस में रूस और भारत की दोस्ती को हमेशा के लिए समाप्त करने पर विचार किया जा रहा है। खबर है कि इस्लामिक स्टेट और अलकायदा जैसे पैन इस्लामिक आतंकवादी संगठन ईशनिंदा के नाम पर भारत को निशाना बनाने के लिए भारत के भीतर और भारत के बाहर के मुसलमानों को कट्टरपंथी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय खुफिया और सुरक्षा एजेंसियों को एक नहीं बल्कि कई देशों से खुफिया जानकारियां मिल रही है, जिससे पता चलता है कि कई आतंकवादी संगठनों ने भारत की शांति और स्थिरता बिगाड़ने के लिए भारत में रहने वाले मुसलमानों को कट्टरपंथी बनाने और अपने खतरनाक काम में उन्हें भी भागीदार बनाने का प्लान बनाया है। रूसी संघीय सुरक्षा सेवा यानी एफ एस बी ने पिछले हफ्ते इस्लामिक स्टेट के आत्मघाती हमलावर मशरबकोन आजमोव को गिरफ्तार किया था, जो भारत में आत्मघाती हमला करने की कोशिश में लगा हुआ था। रूसी संघीय सुरक्षा एजेंसी लगातार उस आतंकवादी से पूछताछ कर रही है। जांच से पता चला है कि किर्गिस्तान का रहने वाला एक और आतंकवादी है, जिसे तुर्की के कट्टरपंथी इस्लामवादियों ने उज्बेक आतंकवादी के साथ भारत में हमला करने के लिए ट्रेनिंग दी थी। हालांकि अब किर्गिस्तान का वो आतंकवादी कहाँ है, इसकी फिलहाल जानकारी नहीं है, क्योंकि वो मॉस्को से निकल चुका है। ये दोनों आतंकवादी मॉस्को के रास्ते ही भारत में आने वाले थे, लेकिन एक आतंकवादी को रूसी सुरक्षा एजेंसी ने पहले ही गिरफ्तार कर लिया। अमेरिका के विवादित पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर अपने राष्ट्रपति कार्यकाल खत्म होने के बाद व्हाइट हाउस से गोपनीय दस्तावेजों के पंद्रह बक्से लेकर भागने का आरोप लगा है। इसलिए अमेरिकी जांच एजेंसी एफ बी आई ने डोनाल्ड ट्रंप के फ्लोरिडा स्थित निवास स्थान पर मारे लागा पर छापेमारी की। अमेरिकी जस्टिस डिपार्टमेंट ने छापे में मिले सामानों का खुलासा कर दिया है और कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस से पंद्रह बक्से गोपनीय दस्तावेज लेकर चले गए।
डोनाल्ड ट्रंप के आवास पर आठ अगस्त को एफ बी आई ने छापेमारी की थी। एफ बी आई के हलफनामे के अनुसार पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की फ्लोरिडा स्थित प्रॉपर्टी से बरामद किए गए पंद्रह बक्सों में से चौदह बक्सों में वर्गीकृत दस्तावेज मिले हैं, जिनमें से कई शीर्ष दस्तावेजों को अखबारों, पत्रिकाओं और विविध समाचार पत्रों के साथ मिला दिया था ताकि उनका पता नहीं चल पाए। अमेरिकी जस्टिस डिपार्टमेंट ने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के आवास पर मारे लागो एस्टेट में ऐसा कोई स्थान नहीं था जहां पर इस तरह के गोपनीय दस्तावेजों को रखा जा सके। बता दें कि अमेरिकी अदालत ने आदेश के बाद जस्टिस डिपार्टमेंट ने डोनाल्ड ट्रंप के आवास से मिले सामानों की लिस्ट जारी की है। एफ बी आई ने अपनी छापेमारी को लेकर बत्तीस पन्नों का हलफनामा जारी किया है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप के आवास से गोपनीय दस्तावेजों की बरामदगी की बात कही गई है। अफगानिस्तान में महिलाओं के मानवाधिकारों को कुचल कर रख दिया गया है। ताज़ा फैसले में तालिबान ने लड़कियों को पढ़ाई करने के लिए विदेश जाने की अनुमति देने से इनकार कर दिया है। जानकारी के मुताबिक काबुल से कुछ लड़के और लड़कियां पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते थे, लेकिन तालिबान नहीं चाहता कि महिलाएं शिक्षित होकर उनकी बराबरी करें, इसलिए उसने लड़कियों को पढ़ाई के लिए बाहर जाने की अनुमति देने से इनकार कर दिया। देश से अमेरिकी सैनिकों की वापसी और अमेरिका समर्थित सरकार के पतन के बाद तालिबान के नेतृत्व में एक अंतरिम अफगान सरकार सितंबर दो हज़ार इक्कीस में सत्ता में आई। पहले तो तालिबान ने देश की सत्ता पर कब्जा जमाने के बाद महिलाओं को घर से बाहर काम पर जाने, पढ़ाई करने पर पाबंदी लगा दी। लड़कियों को छठी कक्षा के बाद शिक्षा प्राप्त करने की अनुमति नहीं है। इतना ही नहीं, जितने भी महिला पत्रकार थी जो टीवी पर आती थी, सबको काम से हटा दिया गया। इसके अलावा तालिबान ने सभी महिलाओं को सार्वजनिक रूप से अपना चेहरा ढकने के लिए मजबूर किया है और महिलाओं को मनोरंजन गतिविधियों में भाग लेने और पुरुषों के साथ पार्कों में जाने की भी अनुमति नहीं है। तालिबान के मुताबिक महिलाओं को अपने हिसाब से जीने का कोई अधिकार नहीं है, इसलिए तो उनके सारे अधिकारों को उन्होंने कुचल कर रख दिया है। महिलाएं बेची भी जा रही है, लड़कियां घुट घुट कर जिंदगी जीने को मजबूर है। ब्रिटेन में पी एम पद के लिए उम्मीदवारों की रेस अपने अंतिम पड़ाव की ओर है। दो सप्ताह से भी कम वक्त में ये तय हो जाएगा कि बोरिस जॉनसन की जगह कौन ले रहा है। अंतिम दौर की लड़ाई भारतीय मूल के ऋषि सुनक और विदेश मंत्री लिज ट्रस के बीच है। ऐसे में इन दिनों प्रधानमंत्री के चुनाव को लेकर काफी गहमा-गहमी चल रही है। दोनों नेता अपने चुनाव प्रचार में आक्रामक भाषण देते नजर आ रहे हैं। इस बीच लिज ट्रस ने फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुएल मैक्रो पर ऐसा बयान दिया है जिसकी हर जगह आलोचना हो रही है। विदेश सचिव ट्रस ने कहा कि राष्ट्रपति मैक्रो ब्रिटेन के दोस्त है या दुश्मन, इस पर जूरी एक मत नहीं है। अगर वो प्रधानमंत्री बनती है तो वो शब्दों से नहीं बल्कि उनके कर्मों से उनको परखेंगी। वहीं प्रधानमंत्री की दौड़ में शामिल भारतीय मूल के ऋषि सुनक से जब भी ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने मैक्रो को दोस्त बताया। उन्होंने कहा कि फ्रांस के राष्ट्रपति ब्रिटेन के मित्र हैं और अगर वो जॉनसन की जगह प्रधानमंत्री बने तो यूरोप के साथ ब्रिटेन के संबंधों को दोबारा स्थापित करना चाहेंगे।
ट्रस के बयान से नाराज विपक्षी लेबर पार्टी ने निर्णय में भारी कमी का आरोप लगाया और कहा कि इसे ब्रिटेन के सबसे करीबी सहयोगियों में से एक फ्रांस के अपमान के रूप में देखा जाएगा। उन्होंने एक गंभीर गलती की है और उन्हें कूटनीतिक लहजे में बोलना चाहिए था, क्योंकि हम फ्रांस के साथ सैन्य गठबंधन में शामिल हैं। तो VKB news की आज के इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।